वेल्कम टु न्यू लेस्न इस लेस्न में आप से बात करूंगा about similar audiences तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि similar audiences होती क्या है सी अगर आपने facebook पे कभी ads run की हैं तो आपको पता होगा facebook में एक चीज होती है look alike audience जो कि बहुत ज़्यदा powerful होती है तो look-alike audience करती क्या है basically कि आपके पास एक seed audience होती है एक ऐसी audience की list होती है जिसने आपके साथ पहले कोई business किया है या आपकी website विजिट की है या आपके साथ engagement किया है या किसी भी type का action लिया है आपकी website पे तो सबसे पहले आप काम क्या करते हो सबसे पहले आप उन audiences की एक list बनाते हो right then आप क्या करते हो आप एक audience बनाते हो that is called look-alike audience look-alike audience अब ये look-alike audience क्या करती है तो ये जो look-alike audience होती है ये जो आपकी seed audience होती है जो आपकी main audience होती है उसी के जैसे similar audience आपके लिए बना देती है तो suppose करो आपके पास हजार customers के list और आपको अब इन ही हजार लोगों जैसे और लोग चाहिए तो आप उसके लिए simple क्या बना लेते हो look-alike audience आप इन ही हजार लोगों जैसे और लोग Facebook आपको बना के दे देता है तो जैसे Facebook में look-alike audience होती है similarly Google के अंदर क्या होती है similar audiences तो similar audiences बनाने के लिए पहला काम क्या करना होता है कि आपको बनाना होता है audience तो जैसे आपको पहले पता ही है हमने बड़ी सारी audiences बनाना सीखा था तो हमने Google Analytics में भी audience बनाना सीखा था और फिर हम उस audience को अपना import कर लेते थे Google Ads के अंदर similarly हमने Google Ads के अंदर भी audience बनाना सीखा था ठीक है so step 1 तो हमने कर लिया कि हमने audience बना ली अब जो step 2 है that is similar audience उसमें आपको कुछ करना ही नहीं for example आप यहाँ देख सकते हो यह एक ad account मेरा पुराना यहाँ पे मैंने जैसे कुछ audiences बनाए रखी है न यह thank you page पर जोग ही गए जिन्नोंने engage किया है last 540 days में plus all users तो यह मैंने audience के list बनाई राइट अब google क्या करेगा google automatically इनके जैसे मेरे को similar audience बना के दे देगा automatically google आपके लिए similar audience बना के दे देगा आपको manually similar audience बनाने की जरूरत नहीं है facebook में जैसे हम manually similar audience बनाते हैं google के अंदर आपको manually similar audience बनाने की जरूरत नहीं है तो google आपके लिए similar audience कब बनाएगा तो google आपके लिए similar audience तभी बनाएगा जब आपकी जो seed audience है आपकी जो main audience है उस में उस list में at least hundred लोग होने चाहिए ठीक है जी कितने लोग होने चाहिए at least hundred अगर उसमें at least hundred लोग नहीं है तो google आपके लिए similar audience नहीं बनाएगा ठीक है जी तो at least hundred लोग आपकी seed audience के अंदर होने चाहिए अब सवाल यह उठता है कि क्या similar audiences से result अच्छे आते हैं हाँ बिल्कुल अच्छे आते हैं मैंने similar audiences को काफी test किया है सो similar audiences से काफी अच्छे result आते हैं प्लस जैसे जैसे आपकी जो seed audience है वो update होती जाएगी गूगल जो है वो आपका similar audience को भी क्या करता रहेगा automatically update करता रहेगा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको just करना क्या है जभी भी आप add बनाओगे तो वहाँ पे आप कौन सी audience सेलेक्ट कर लोगे similar audience बहुत ही असान for example मैं आपको example दिखा देता हूँ say यहाँ पे मैं जाता हूँ campaigns के अंदर और यहाँ से मैं यहाँ पे करता हूँ new campaign ठीक है जी और suppose मैं करता हूँ create a campaign without a goal और यहाँ पे मैं लेता हूँ display और यहाँ मैं ले लेता हूँ standard display और यहाँ से मैं करता हूँ continue और देखो आप simple जैसे add बनाते हो वैसे बनाते जाओगे just आपको करना क्या है जब आप जाओगे audiences के अंदर यहाँ पर आप audiences के अंदर आप जाओ browse में और यहाँ पर देखो आपके पास option है remarketing list and similar audience ठीक है अब आप जब similar audience में जाओगे तो visitor ad words अब यहीं दो audiences है तो आप यहाँ से select कर सकते हो जिस audience को भी से आप इसको दिखाना चाहते हो similar to all visitors तो आप यहाँ से इनको select कर लोगे ठीक है यह website visitor क्या है जो normal आपके website visitors है ठीक है तो यहाँ पर आप similar audiences में जाके इस audience को select कर सकते हो और आप इसे add दिखा सकते हो यहाँ पर आपकी बाकी audiences आ रही है इन custom intent और बाकी जो हम create करते हैं यहाँ पर आपकी similar audience आ रही है आप यहाँ से अपनी similar audience select कर सकते हो और उसे add दिखा सकते हो ठीक है जी बहुत ही बहुत ही ज़्यादा simple है क्योंकि आपको manually create नहीं करनी होती similar audience Google आपके लिए खुद create कर देता है इसलिए आपको ज़्यादा कुछ करने की जुरत नहीं है आपको जब आप add बना रहे हो तो जरूर आप वहाँ पे similar audience को select कर लोगे right and I'll highly recommend कि आप एक बार similar audience जरूर test करो मैंने similar audiences multiple campaigns के लिए test की है in the past और जो result है वो वाकई अच्छे मिलते हैं from similar audiences तो I'll recommend कि आप similar audience जरूर एक बार test करिए ठीक है जी thank you so much for watching this lesson